नमस्कार, मैं हूँ आपके साथ इश्तियाक अहमद और आप देख रहे हैं Aaryaa News. रुक करेंगे उत्तराखंड की तमाम खबरों की तरफ। उत्तराखंड सदन में मुख्यमंत्री धामी ने यूक्रेन से लौटे हुए उत्तराखंड के छात्रों से मिलकर उनका हालचाल जाना और वहीं मुख्यमंत्री ने उपस्थित अधिकारियों से यूक्रेन में अन्य फंसे उत्तराखंड के छात्रों के संबंध में भी जानकारी ली। और वहीं दिल्ली और मुंबई में राज्य की ओर से यूक्रेन से आने वाले उत्तराखंड वासियों के लिए समन्वय केंद्र भी बनाया गया है और यहाँ सभी लोगों के लिए ठहरने और खाने की व्यवस्था भी की गई है। और दिल्ली से छात्रों को गंतव्य तक लाने की व्यवस्था भी राज्य की ओर से की गई है। और इस अवसर पर स्थानिक आयुक्त पर स्थानिक आयुक्त डॉक्टर बीवीआरसी पुरुषोत्तम और अपर स्थानीय आयुक्त अजय मिश्रा और उत्तराखंड सदन के मुख्य व्यवस्था अधिकारी रंजन मिश्रा भी उपस्थित थे। और वहीं मतगणना के दिन 10 मार्च को क्या होगा ये किसी को पता नहीं, लेकिन ये तय है कि बीजेपी संगठन में जरूर बदलाव होने वाला है। और वहीं संकेत भी मिल रहे हैं कि प्रदेश अध्यक्ष समेत कई महत्वपूर्ण पदाधिकारी बदले जा सकते हैं। और 7 मार्च को केंद्रीय मंत्री और उत्तराखंड चुनाव प्रभारी प्रहलाद जोशी अपने देहरादून दौरे के दौरान इस संबंध में प्रदेश के नेताओं से चर्चा कर सकते हैं। और बीजेपी इस बात से इनकार भी नहीं कर रही है कि बीजेपी नेताओं का कहना है कि ये केंद्र का अधिकार है और बदलाव होता है तो ये एक स्वाभाविक प्रक्रिया है। वहीं पूर्व मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंह रावत ने पार्टी के अंदर कले और आरोपों पर जांच की बात भी कही। उत्तराखंड में वोटिंग 14 फरवरी को हुई और उसके एक हफ्ते बाद बीजेपी के कुछ विधायकों ने प्रदेश अध्यक्ष मदन कौशिक के साथ ही अन्यों पर पार्टी के खिलाफ काम करने के गंभीर आरोप लगाए और वहीं इससे पार्टी के भीतर अंतर्कलह खुलकर सामने आ गई। और वहीं कौशिक को लेकर पार्टी के अंदर कई तरह की चर्चाएँ भी शुरू हो गई। और अब आलम यह है कि बात प्रदेश अध्यक्ष समेत कुछ और पदाधिकारियों को बदलने तक पहुँच गई। हालाँकि बीजेपी के राजपुर रोड विधायक खजान दास का कहना है कि इस बारे में निर्णय केंद्रीय नेतृत्व ही तय करेगा। बढ़ेंगे अगली खबर की ओर, जहाँ पर उत्तराखंड के मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने शुक्रवार को वाराणसी में बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा से मुलाकात की। और वहीं उत्तर प्रदेश में विधानसभा चुनाव के प्रचार में शामिल होने के धामी ने नड्डा को उत्तराखंड के चुनाव के बारे में फीडबैक दिया है। पहले मुख्यमंत्री के नई दिल्ली में राष्ट्रीय अध्यक्ष से मुलाकात की संभावनाएँ जताई जा रही थी, लेकिन नड्डा उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव में प्रचार में व्यस्त थे।
और इस दौरान मुख्यमंत्री को भी यूपी चुनाव प्रचार में शामिल होना था और पार्टी प्रत्याशी के समर्थन में प्रचार के लिए धामी शुक्रवार को वाराणसी पहुँचे और वहां नड्डा पीएम मोदी के रोड शो कार्यक्रम में भी शरीक होने के लिए पहले से ही मौजूद थे। और इसी दौरान धामी ने नड्डा से मुलाकात की और वहीं सूत्रों के मुताबिक नड्डा और धामी की इस मुलाकात में उत्तराखंड विधानसभा चुनाव को लेकर चर्चा हुई और धामी उत्तराखंड में बीजेपी को एक बार फिर से प्रचंड बहुमत लेकर आश्वस्त दिखे और उन्होंने नड्डा को बताया कि प्रदेश में बीजेपी की सरकार बनने जा रही है। और उधर सियासी हलकों में धामी और नड्डा की मुलाकात के कई मायने भी निकाले जा रहे हैं। और वहीं हरिद्वार सांसद और पूर्व केंद्रीय मंत्री डॉक्टर रमेश पोखरियाल निशंक ने भी नड्डा से मुलाकात की और इस मुलाकात के बारे में चर्चाओं का बाजार गर्म रहा। और वहीं कहा गया कि 10 मार्च को बीजेपी और कांग्रेस के बीच मुकाबला कांटे का रहा तो निशंक की भूमिका अहम हो सकती है और इसे प्रदेश बीजेपी में नेतृत्व परिवर्तन से जोड़कर भी देखा गया। हालाँकि पार्टी पदाधिकारियों ने ऐसी किसी भी संभावना से इनकार किया है। उत्तराखंड के करीब एक सौ छियानवे छात्र अभी भी यूक्रेन और उसके सीमावर्ती इलाकों में फंसे हुए हैं और उन्हें वहाँ से निकालने के लिए केंद्र और राज्य सरकार की कोशिशें जारी हैं। और वहीं रूस यूक्रेन युद्ध के बीच यूक्रेन में ही उत्तराखंड के करीब 70 छात्रों के फंसे होने की सूचना है और राज्य सरकार के एक्शन में आने के बाद राज्य के छात्रों की लोकेशन का तेजी से पता लगाया जा रहा है और शासन के निर्देश पर अधिकारियों, छात्रों और उनके परिजनों के लिए बने 3 व्हाट्सएप ग्रुप की सूचनाओं से छात्रों की जो लोकेशन मिल रही है वहां उनसे संपर्क कर वापस लाने की कोशिश भी है। और वहीं गृह प्रमुख सचिव आर के सुधांशु ने बताया कि यूक्रेन में उत्तराखंड राज्य के कुल फंसे छात्रों में से सबसे अधिक देहरादून जिले के 86 छात्रों की सूचना प्राप्त हो चुकी है और इनमें से 46 छात्रों को सही सलामत वापस भी लाया जा चुका है और अभी भी 7 छात्र यूक्रेन में फंसे हैं, जबकि 23 छात्रों की लोकेशन पड़ोसी देशों में होने की सूचना मिली। और वहीं यूक्रेन में फंसे हुए उत्तराखंड के करीब 317 छात्रों की सूचना अब तक हमें प्राप्त हो चुकी है और इनमें 126 छात्रों के यूक्रेन के आसपास के देशों में पहुंचने की जानकारी है और सभी छात्रों की सकुशल वापसी के लिए प्रयास भी जारी है और 3 व्हाट्सएप ग्रुप बनाए गए और इन सभी ग्रुपों में उच्च अधिकारियों से लेकर डीएम और कप्तान और छात्रों के परिजन जुड़े हुए हैं और इनसे काफ़ी मदद भी मिल रही है और सभी सूचनाएं विदेश मंत्रालय से साझा की जा रही हैं।